हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sarkaari Hut में। तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को neet ug 2021 की जो स्ट्रे वैकेंसी राउंड की काउंसलिंग है उससे रिलेटेड एक अपडेट देने वाला हूँ, जो लगभग एक से डेढ़ घंटे पहले एमसीसी की ऑफिशियल वेबसाइट पर अपडेट किया गया है। ठीक है, तो ये जो अपडेट है ये बेसिकली उससे रिलेटेड है कि जो आपका कल जो है प्रोविजनल रिजल्ट डिक्लेयर किया गया था एमसीसी की ऑफिशियल वेबसाइट पे, और फिर उसके बाद जो है उसको हटा दिया गया है। अभी तक वो हटाया हुआ है, ठीक है, अभी तक उन्होंने दोबारा उसको पब्लिश नहीं करा है, तो उसका रीजन वगैरह उन्होंने एक्सप्लेन करा है नोटिस में, तो वो मैं आपको बताऊंगा। साथ ही कुछ सीटें विड्रॉ कर ली गई हैं, ठीक है। और एक चीज मैं बता दूं कि अगर आपको प्रोविजनल रिजल्ट देखना है, वो वाली जो पीडीएफ थी, तो आप मेरी इससे पहले वाली जो वीडियो है वो मैंने मॉर्निंग में अपलोड करी थी, वो देख लीजिए, आपको पता लग जाएगा कि जो पीडीएफ है वो किस तरीके से आपको चेक करनी है, ठीक है। जो प्रोविजनल रिजल्ट की पीडीएफ है स्ट्रे वैकेंसी राउंड की। तो देखो मैं एमसीसी के ऑफिशियल वेबसाइट पे हूँ, यूजी मेडिकल काउंसलिंग पर यहाँ पर जब क्लिक करेंगे तो ये नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो करंट इवेंट्स में अभी भी सबसे ऊपर सीट मैट्रिक्स के बारे में ही आ रही है हेडलाइन, ठीक है। अब यहाँ पर जब हम नीचे जाएंगे न्यूज एंड इवेंट्स में, तो यहाँ पर देख सकते हो पहले वाली जो हेडलाइन आ रही है, notice for withdrawal of MBBS seats from stray vacancy round, ठीक है। तो इसको ओपन कर लेते हैं कि इसमें क्या लिखा है, क्या इंफॉर्मेशन है, ठीक है। तो ये देख सकते हो डेट इसमें आप ऊपर देख सकते हो 5 अप्रैल 2022 आ रही है। तो इसमें लिखा हुआ है urgent attention candidates, withdrawal of MBBS seats, ठीक है। तो अब अगर विड्रॉ कर ली गई है, इसका मतलब कुछ बच्चों को जो है उनकी सीट से आ, मतलब उनकी सीट से हटाया जा सकता है, ठीक है। तो देखो लिखा है subsequent to the declaration of result for stray vacancy round of UG counselling 2021 on 4 April 2022, MCC of DGHS received information regarding withdrawal of following UG seats, ठीक है। तो अब हुआ ये कि जब इन्होंने रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया, तो रिजल्ट में डिक्लेरेशन जब इसका हो गया था वेबसाइट पर, तो उसके बाद जो है आ, मतलब किसी कॉलेज ने इनको बोला कि हम जो है अपनी सीट जो है एमबीबीएस की वो विड्रॉ कर रहे हैं। Therefore the following seats were withdrawn from database before seat processing of stray vacancy round of UG counselling 2021. A fresh result for stray vacancy round of UG counselling 2021 will be available soon, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, इन सीट्स को हटाने की वजह से जो है इन्होंने रिजल्ट अपना वापस ले लिया, समझ आ गई। तो अब वो कैंडिडेट्स मतलब थोड़ा अलर्ट हो जाएं जिनको इस कॉलेज के अंदर जो है सीट मिली है। तो यहाँ पर देखो लिखा है इंस्टीट्यूट पहला है हमारा जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज, ठीक है, अजमेर में। तो ये वाला कॉलेज है और इसमें जो है एमबीबीएस की अनरिजर्व कैटेगरी की एक सीट को विड्रॉ कर लिया गया है। तो रीजन फॉर विड्रॉ लिखा है as per direction of honourable high court of Rajasthan in WP number, ये सब जो मतलब कोर्ट से रिलेटेड मतलब कुछ डिटेल्स लिखी है यहाँ पर, ठीक है। तो आप समझ लो कि जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज में जिसको अनरिजर्व कोटा से सीट मिली है तो उसकी सीट जो है वो कैंसिल हो जाएगी, ठीक है। साथ ही बात करें केजीएमसी लखनऊ में, तो केजीएमसी लखनऊ में अनरिजर्व पीडब्ल्यूडी सब कैटेगरी, ठीक है, पर्सन विद डिसेबिलिटी जो कोटा होता है उसकी जो सीट है एक सीट उसको भी रिमूव कर दिया गया है ऑल इंडिया कोटा से। और तीसरा इंस्टीट्यूट है Mandya institute of medical sciences Mandya, ठीक है। तो यहाँ पर भी ओबीसी कैटेगरी से एक सीट को यहाँ पर हटा दिया गया है।
ओके, तो अब ये जो है इन्होंने नोटिस दिया है, तो ये वाले जो कैंडिडेट्स है जिनको यहाँ पर सीट मिली थी, तो अब जो है उनकी सीट उनके हाथों से चली गई है। क्लियर है? तो अब जो है बाकी जो मतलब जिसका भी इन कॉलेजेस से रिलेशन नहीं है उनकी सीट वैसे की वैसी रहेगी, उनको जो मिल चुका है पहले, कल जो प्रोविजनल रिजल्ट आ गया था वैसे का वैसा ही रहेगा। बाकी जो अदर चेंजेस है वो यहाँ पर जो है आ, क्या बोलते हैं, दोबारा से होकर आपकी पीडीएफ जो है फिर से अपलोड कर दी जाएगी। ठीक है, तो ये अभी तक की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है। तो जब इसका फाइनल रिजल्ट अपलोड हो जाएगा तब मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आपको बस करना क्या है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।